करण जीके का पर्थम क्या कह रहा है कितने परियेटन इस्तलों को इको टूरिजम डेस्टिनेशन के रूप में विक्षित करने की गोशना की गई है यानि कि अभी हाली के अंदर राजस्तान के कुल कितने ऐसे प्रियेटन इस्तल हैं जिनको इको टूरिजम डेस्टिनेशन के रूप में विख्षित करने की गोशना की गई है। सबसे पहले तो ये गोशना करता कौन है। अभी हाली के अंदर वन विभाग दुआरा। तो हाली के अंदर इस वन विभाग दुआरा याद रखेगा कुल 110 प्रियेटन जो इस्तल हैं इस 110 प्रियेटन इस्तलों को याद रखेगा इको टूरिजम याद रखेगा डेस्टिनेशन के रूप में विख्षित किया जाएगा। इक सब्द यहाँ पर आपके सामने आया इको टूरिजम डेस्टिनेशन इसमें से हमेशा एक क्योशन आता है कराजस्तान में इको टूरिजम जो पोलिजी है वो कब आय थी? तो याद रिखेगा राजिस्तान में एको टूरिजम जो पोलिसी है वो ही आपके जुलाई 2021 में तो अब एको टूरिजम डेस्टिनेशन 110 परियत निस्तलों पर विक्षित किया जाएंगे यह गोष्णावन विभा की है ठीक है ओप्षिन नमर हो जाएगा यहाँ पर एक इस करेक्ट आसवर ठीक है किलियर चली अगला देखिए अगला है आपके सामने के छोटू और मुन्ना गेस सिलेंडर योजना को पाइलेट प्रोजेक्ट के रूप में कहां से शुरू किया गय यानि कि एक गेस सिलेंडर योजना है को पाइलेट प्रोजेक्ट के रूप में कहां से शुरू किया गया है चोटू गेस और मुन्ना गेस यानि कि छोटू गेस पांच केजी पांच किलो इसके अंदर और मुन्ना गेस जो है इसके अंदर दो केजी यानि कि अब कुछ ऐसे गेस सिलेंडर आएंगे जो कि सर्मिक लोग हैं वो अब अपना काम करने के लिए थोड़ा सा अपने गर से काफी दूर जाते हैं तो वो अपने साथ में ले जा सकेएंगे ये जिसे विद्यारती है अब गाउं से यहां आगे से पढ़ने के लिए तो वो ये छोटू या फिर मुन्ना गेस सिलेंडर ले सकते हैं तो नाम भी दिये देखो छोटू गेस और मुन्ना गेस और ये जो योजना है ये इस योजना का नाम भी यह है छोटू वे मुन्ना गेस सिलेंडर अभी तो यह पाइलेट प्रोजेक्ट के तेहत है और यदि यह सफल हुआ तो फिर यह संपुन राजस्तान के अंदर सुरू हो जाएगा कौन सा छोटूवे मुन्ना गे सिलेंडर तेहत जहां से सुरू हो रही है वो इस्तान है याद रिकेगा भीवाडी कौन सा है भीवाडी और भीवाडी आप सब जानते ही है कहां पर है खेर तल ती जारा यानि कि ऑप्शन नमर जो है वह है डी इस करेक्ट सुरू याद रिकेगा भीवाडी खेरतल ती जारा और भीवाडी के बारे में तो आप जानते ही है कि भीवाडी जो है यह राजस्तान का नवीन मैंचेस्टर है राजस्तान का नवीन मैंचेस्टर की रूप में यह दी कोई विक्षित है तो वो है आपके भीवाडी चलिए फिर आप भी एक कमेंट करके बताइए कि राजस्तान का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है राजस्तान का मैंचेस्टर राजस्तान का मैंचेस्टर करेंगे कमेंट तो यहाँ option नमर हो जाएगा आपके सामने D is a correct answer याद रिखेगा ठीक है खेरतल तीजारा चले आगे अगला देखे अगला question है विदान सबा में अधिनस्त विदान सम्मंदी जो समीती है उसका सबापती बनाया गया अभी देखे आपको पता हो हाले के अंदर विदान सबा के अंदर चले फिर यह question बताएगा आप ये कि अभी खाले के अंदर विदान सभा में कितनी शिमीतियों के सभापति बनाएगे जिसमें आपके सामने जो समीति है वो है याद रखेगा कौन सी इंपोटेंट है याद रखेगा अधिनाश्थ विदान सम्मंदी समीति और इसका जो सभापती है वो जिसे बनाया गया है वो है आपके अनीता भदेल किसे बनाया गया है याद रखेगा अनीता भदेल यानि कि option number जो है वो हो जाएगा आपके सामने C is a correct answer याद रखेगा ठीके लेकिन आपको पूछ ले कि सदाचार जो समिती है उसके सभापती कौन है सदाचार समिती तो याद रखेगा हरीस चोधरी हरीस चोधरी जो वरतमान के अंदर बाईतु से विदायक है very very important याद रखेगा ठीके और उस्वेंदर सिंग का आपको पूछे तो याद रखेगा विसेशा अधिकार जो समिती है उसके सभापती तो यह दोनों ही बिंदू बड़े खास है सदाचार समिती के सभापती विसेशा अधिकार समिती के सभापती और अधिनस्त विदान समंदी जो अगला कुशन देखे वेरी वेरी इंपोर्टेंट अगला है विदान सभा में अल्प संख्यकों के कल्यान संबंदी समिती का सभापती किसे बनाया गिया अप्शन है केसा राम चोदरी पबा राम विश्नुई दया राम परमार या हमीर सिंग आपके भायल तो याद रिखेगा इंपोर्टेंट जो अल्प संख्यक है उनके कल्यान समंदी जो समिती है उसका जो अध्यक से वो जिशे बनाया गया वो है पबा राम विश्नुई इसके जिसे अध्यक्स बनाये गया वो है याद रिखेगा पबा राम विश्नुई वेरी वेरी इंपोर्टेंट याद रिखेगा ठीक है लेकिन पिछले वरग से समंदी आपको पूछे तो वो है कैसा राम चोदरी पिछले वरग से समंदी जो समिती है उसके सभापती है आ याद रिखेगा कैसा राम चोधरी वेरी वेरी इंपोटेंट और परियावन संबंदी पुछे तो याद रिखेगा दयाराम परमार परियावन संबंदी समिती तो यहाँ पर जो ऑप्षन है वो हो जाएगा आपके सामने वी जिक करेक्ट आस। देखेगे यह दोनों ही क्वि जो समिती है उसके सभापती याद रिखेगा अनिता भधेल एक याद रिखेगा सदाचार जो समिती है इसके अध्यक्स मतलब सभापती आपके अरिश चोधरी विशेशा अधिकार जो समिती है याद रिखेंगा पुस्पेंदर शिंग और इसके अलावा यहाँ पर अगले क्यूशन है आपके सामने क्या कह रहा है पूछा जा रहा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यूजना के अंतरगत कोफी वित डिविजन कमिशनर का नवाचार किस जिला परशाशन का है देखिए एक यूजना तो ही आप यह पहले से चली आ रहे है चली फिर कमेंट करके बताई यह यूजना कब शुरूई थी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो यूजना है इस यूजना के अंतरगत एक नवाचार शुरू किया गया है कौण सा वो है आपके कोफी वित डिवीजनल कमिशनर यह जो नवाचार है यह कहां से शुरूआ है किस जिला परशाशन का है यह पाली है जुझनु है शिकर है या फिर उदेपुर है बताईए यह वैसे अभियान जो है यह जो है जिस जिल्ला परशाशन दुवारा है वो जिल्ला परशाशन है आपके पाली पाली वैसे इसका आयोजन कब होगा परति एक बाली का दिवस के आउसर पर मॉस्ट इंपोर्टेंट बात या देखेगा ठीक है वेरी वेरी इंपोर्टेंट बाली का दिवस पर परति तक कम से यह है कि दस्वी से लेकर 12 तक की ककसाएं है, उसके अंदर कम से कम 100 छात्राओं को, राइट आंसर पाली तो है, पाली, औप्चन नमबर ए यह जे गरेक्ट आंसर, ठीक है? तो मैं बात कर रहा था कि इसका में उदिश है क्या है? इसका मेन उदिश्य यह है कि कक्षा 10 से लेकर 12 तक कम से कम 100 चात्राओं को याद रखेगा Very very important है यह कौन सी कक्षा से लेकर कौन सी कक्षा तक याद रखेगा ठीक है चात्राओं को coffee table पर चर्चा के लिए ठीक है coffee table तो यहाँ पर जो option number है वो हो जाएगा आपके सामने याद रखेगा A is correct आसर पाली ठीक है चली तो यह एक नवाचार थोड़ा सा important है याद रखेगा ठीक है coffee with divisional commissioner पाली यह जो नवीनतम समीतिया मनी है इंसे related question बन सकता है हालांकि ऐसे question RSSB board और RPC दोनों ही पूस्ते है याद रखेगा ठीक है और अगली बात करें तो यह एक थोड़ा सा नवीनतम है पाइलेट प्रोजेट के रूप में है तो अच्छा question बन सकता है ठीक है कहां से है भीवाड़ी से इस्तान भी जरूरी है और यह याद रखेगा यह question बनने के सबसे ज़्यादा इको ट्यूरीजम जहां नाम आएगा वहाँ question बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है तो यह थे आज के हमारे मौस्ट इपर्टेंट